नमस्कार दोस्तों, आज हम Lucerne या रिजका की फसल के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों, रिजका हरे चारे की एक फसल होती है, यह पालतू पशुओं को खिलाई जाती है। दोस्तों, रिजका हरे चारे की रानी भी कहलाती है। तो दोस्तों, देखते हैं रिजका का वानस्पतिक नाम। दोस्तों, रिजका का वानस्पतिक नाम मेडिकागो सेटाइवा होता है। दोस्तों, इसका कुल लेगुमिनेसी होता है। दोस्तों, भारत में शीतोष्ण तथा उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में रिजका एक महत्वपूर्ण दलहनी चारे की फसल होती है। दोस्तों, शुष्क जलवायु में सिंचाई की सुविधा के अनुसार रिजका की फसल को सफलतापूर्वक उगाया जाता है। दोस्तों, रिजका की फसल से ऐसे समय पर चारा प्राप्त किया जाता है तब चारे की कमी होती है। दोस्तों, रिजका की बुआई प्राय मक्का, ज्वार, बाजरा, उड़द, मूंग की फसलों की कटाई के बाद रबी ऋतु में की जाती है। दोस्तों, Lucerne का चारा बरसीम की अपेक्षा अधिक गर्म होता है, अतः दूध देने वाले पशुओं में अफरा की बीमारी हो जाती है। अतः इसका चारा गेहूं के भूसे, ज्वार तथा बाजरा की कड़वी के साथ मिलाकर खिलाते हैं। दोस्तों, Lucerne का चारा घोड़ों के लिए बहुत ही उपयुक्त होता है। दोस्तों, Lucerne का चारा घोड़ों के लिए बहुत अधिक सर्वश्रेष्ठ होता है। दोस्तों, Lucerne का उत्पत्ति स्थान दक्षिण पश्चिमी एशिया के टर्की, पर्शिया, अफगानिस्तान में से कोई एक देश है। दोस्तों, एशिया के लोगों ने ही सर्वप्रथम Lucerne की फसल का प्रयोग चारे के रूप में किया। दोस्तों, रिजके में प्रोटीन की मात्रा 20 से 25% तक पाई जाती है। दोस्तों, रिजका को अल्फा भी कहते हैं। यह शब्द अरबी भाषा का है, इसलिए इसका जन्म स्थान ईरान हो सकता है। दोस्तों, भारत में सर्वप्रथम Lucerne की खेती 1900 ईस्वी में शुरू हुई। दोस्तों, इसके क्षेत्रफल तथा वितरण की बात करें तो Lucerne की खेती अर्जेंटीना, इटली, फ्रांस, जर्मनी एवं संयुक्त राज्य अमेरिका आदि देशों में विशेष रूप से की जाती है। दोस्तों, भारत में Lucerne की खेती उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु तथा हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में विशेष रूप से की जाती है। दोस्तों, रिजके की जलवायु के बारे में बात करें तो रिजके की फसल प्राय समशीतोष्ण जलवायु से लेकर शीतोष्ण जलवायु तक उगाई जाती है। दोस्तों, रिजका की फसल में विभिन्न प्रकार के तापमान को सहने की क्षमता अधिक होती है, इसलिए ग्रीष्म ऋतु में अधिक तापमान उनचास डिग्री सेंटीग्रेड तथा शरद ऋतु में 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी फसल पर कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है। दोस्तों, रिजके की सोयल के बारे में बात करें तो रिजके की फसल को दोमट से मटियार दोमट भूमियों में सफलतापूर्वक उगाया जा सकता है। दोस्तों, जबकि इसकी फसल के लिए दोमट भूमियां सबसे अधिक उपयुक्त होती है। दोस्तों, Lucerne की खेती अधिक अम्लीय तथा अधिक क्षारीय भूमियों में उत्तम मानी जाती है। दोस्तों, इसके पीएच के मान की बात करें तो इसका पीएच मान 6.5 से 7.5 के मध्य होना चाहिए। यह रिजका की फसल के लिए उपयुक्त होता है। दोस्तों, उन्नतशील प्रजातियां, रिजके की उन्नतशील प्रजातियों के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, फर्स्ट प्रजाति देखते हैं रैम्बलर। दोस्तों, यह प्रजाति कनाडा से लाई गई है। इसके बाद देखते हैं दोस्तों सिरसा टाइप नाइन। दोस्तों, यह शीघ्र पकने वाली, शीघ्र बढ़ने वाली प्रजाति है एवं बहुवर्षीय पौधे होते हैं एवं गहरे हरे तथा बैंगनी रंग के होते हैं, बैंगनी रंग के फूल होते हैं एवं गहरे हरे रंग के पत्ते होते हैं। दोस्तों, इसके बाद में देखते हैं एनडीआरआई। दोस्तों, इसकी पत्तियां छोटी होती है, पतली होती है तथा मुलायम होती है एवं बहुवर्षीय होती है। दोस्तों, इसके बाद में देखते हैं सिरसा टाइप एट। दोस्तों, यह प्रजाति एक वर्षीय होती है। इसकी पत्तियां गहरे हरे रंग तथा फूल बैंगनी रंग के होते हैं। दोस्तों, इसके बाद में देखते हैं एस दो सौ चौवालीस प्रजाति। दोस्तों, इस प्रजाति यह प्रजाति बीमारियों का बहुत कम प्रकोप होता है इस प्रजाति के अंदर। दोस्तों, आगे देखते हैं रिजके की भूमि की तैयारी कैसे करते हैं। दोस्तों, खरीफ की फसल की कटाई के बाद एक बार मिट्टी पलटने वाले हल से जुताई करके तीन से चार जुताइयां देसी हल अथवा कल्टीवेटर से कर देते हैं। दोस्तों, प्रत्येक जुताई के बाद पाटा लगाना चाहिए जिससे जमीन या खेत समतल हो जाता है। दोस्तों, आगे देखते हैं इसकी बीज एवं बुआई के बारे में। दोस्तों, पहले देखते हैं रिजका के बीज के बारे में। दोस्तों, रिजका का बीज सफेद बीज सॉरी दोस्तों रिजका का बीज सदैव स्वस्थ, बीमारी रहित तथा प्रमाणित होना चाहिए। दोस्तों, प्रमाणित बीजों द्वारा उगाई जाने वाली फसल के बीज शुद्ध अधिक होते हैं एवं अंकुरण क्षमता वाले होते हैं तथा अमरबेल एवं कासनी के बीजों की संख्या बहुत कम होती है। दोस्तों, इसके बीज दर की बात करें तो दोस्तों अगेती तथा पछेती बुआई करने पर Lucerne के बीजों की अधिक मात्रा की आवश्यकता होती है। दोस्तों, रिजके के बीज की मात्रा छिड़काव विधि द्वारा 12 से 15 किलोग्राम जबकि हावड़ विधि द्वारा 10 से 12 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। तो दोस्तों, रिजके के समय की बुआई के बारे में बात करें तो Lucerne की बुआई का उचित समय सितंबर के अंतिम सप्ताह से अक्टूबर का प्रथम सप्ताह है। दोस्तों, बीज की फसल की बुआई नवंबर के प्रथम सप्ताह से नवंबर के द्वितीय सप्ताह में करने पर पौधों की वृद्धि कम होने से बीज उत्पादित, बीज उत्पादन अधिक होता है। आगे दोस्तों रिजके के खाद एवं उर्वरक के बारे में बात करते हैं। दोस्तों रिजका बहु, दोस्तों बहुवर्षीय Lucerne की फसल एक बार बोने के बाद चार से पाँच वर्षों तक प्रतिवर्ष पर्याप्त मात्रा में हरा चारा प्राप्त होता रहता है। अतः फसल को पर्याप्त मात्रा में खाद एवं उर्वरकों का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों Lucerne की फसल फलीदार फसल होने के कारण इसमें नाइट्रोजन की बहुत कम आवश्यकता होती है। दोस्तों रिजका की फसल में 40 से 60 किलोग्राम फास्फोरस तथा 30 से 40 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से पोटाश प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों इसके, इसकी फसल में 10 टन प्रति हेक्टेयर की दर से गोबर की सड़ी खाद अथवा कंपोस्ट का प्रयोग बुआई के 10 से 15 दिन पूर्व खेत में फैलाकर अच्छी तरह मिला देना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों इसके खरपतवार नियंत्रण के बारे में बात करें तो दोस्तों अमरबेल के नियंत्रण के लिए पैराक्वाट 0.2% का स्प्रे कटाई के बाद करते हैं एवं 20% नमक के घोल में बीजों को बुआई से पूर्व उपचारित करना चाहिए। इसके बाद में देखते हैं दोस्तों रिजके की प्रमुख बीमारियां तथा कीट एवं उनकी रोकथाम। पहले देखते हैं दोस्तों बीमारियों के बारे में। दोस्तों पहला रोग गेरुई या रस्ट। दोस्तों यह रोग संक्रमित पौधे की पत्तियों तथा तनों पर लाल भूरे धब्बे पड़ जाते हैं दोस्तों इस रोग के प्रकोप से। दोस्तों इसकी रोकथाम के लिए डाइथेन एम पैंतालीस या डाइथेन जेड अठहत्तर का जीरो पॉइंट बीस परसेंट घोल का छिड़काव करना चाहिए। इसके बाद में देखते हैं दोस्तों मृदुरोमिल आसिता यानी डाउनी मिल्ड्यू। दोस्तों इस रोग का प्रकोप सामान्यतः सर्दियों में होता है। दोस्तों इस रोग का प्रकोप होने हो जाने पर पौधों की पत्तियां खराब हो जाती है। दोस्तों इसकी रोकथाम के लिए डाइथेन जेड अठहत्तर का जीरो पॉइंट तीन परसेंट का छिड़काव करना चाहिए। आगे देखते हैं दोस्तों इसके कीटों के बारे में जानते हैं। दोस्तों Lucerne की सुंडी। दोस्तों इस कीट की सुंडी पत्तियों पर बड़े ही तेजी से खाती है और शीघ्र ही पत्तियां सफेद कागज की तरह हो जाती है और अंत में पत्तियों में मुख्य सिरा शेष रह जाता है। दोस्तों इसकी रोकथाम के लिए थायोडान का 0.1% घोल का छिड़काव करना चाहिए। इसके बाद में देखते हैं दोस्तों चने का कटुआ कीट। दोस्तों इस कीट का प्रकोप बीजों के जमाव के समय होता है, जो बीजांकुरों को भारी हानि पहुंचाती है। दोस्तों इस कीट का प्रकोप सामान्यतः रात्रि में होता है। दोस्तों इस कीट का प्रकोप सामान्यतः रात के समय में होता है। दोस्तों इसकी रोकथाम के लिए 0.2% सेवन या जीरो पॉइंट फोर प्रतिशत फोर परसेंट का एंडोसल्फान का छिड़काव कर देना चाहिए। दोस्तों, इसकी कटाई, रिजका की कटाई कब करनी चाहिए, इसके बारे में जानते हैं। दोस्तों, रिजका की फ़सल की प्रथम कटाई 50 से 60 दिन बाद करनी चाहिए एवं दूसरी कटाई प्रथम कटाई के बाद 30 दिन बाद करना चाहिए। इसके बाद की कटाई या 30 दिनों के अंतराल पर करना चाहिए। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारा <clears throat> चैप्टर खत्म होता है रिजका का। तो दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब एवं वीडियो को लाइक करें। थैंक यू दोस्तों।